बहराइच में दगनाख हाथसा, बस और ट्रक के आमने सामने भिढ़न्त में छे की मौत तेरा घायल बहराइच थाना जर्वल रोड अंतरगत ग्राम टप्पे से पाफ पानी टंकी के बास लखनव से बहराइच जा रही बहराइच की तरफ से लखनव जा रही थी, कि अचानक आमने सामने टक्कर हो गई, हाथसा इतना भयानक था कि बस के पर खच्चे उल गए जिससे बस में बैठे ट्रक ट्राइवर समेच 6 की मौथ हो गई, तथा तेरा यात्री घायल हो गई, जिसकी सूचना पुलिस को दी गई मौके पर पहुँची पुलिस में सभी घायलों को C.A.C. मुस्तफाबाद भेजा गया, जहां उनका इलाज चल रहा है सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार गंभी रूप से घायल यात्रियों को लखनवू ट्रॉमा सेंटर भी रैफर किया गया हाथसी की जानकारी मिलते ही S.D.M. कैसर गंज, A.C.P. सिची और सियो भारी पुलिस बल के साथ घटना स्थल पर पहुँचे जिलाधी कारी वहेस्पी ने शान्ती बनाए रखने के लिए कहा आथसा जर्वर रोड थानक शेत्र के घागरा घाग के पास हुआ, बस में लगभच चाली स्यात्री सवार थे यह आज बहुती दुखत घटना हुई है, जिसमें एक रोडवेज की बस थी, यह लखनाओं की तरफ से आ रही थी, जैसा कि यहाँ जो घायल लोग हैं, उन्होंने बताया कि जैपूर से आ रही थी, और एक ट्रक बैराइच की और से आ रहा था, तो यह दुर घटना हुई जरवल ठाना छेत्र में, छह लोग की मरत्य हुई है, बाकी सेस लगवक 15 लोग घायल हैं, जिसमें से 4 सीरियस हैं, प्रार्थविक्ता के आधार पर पुलिस वल सबेरे से ही तैनात है, जैसे ही घटना की सूटना मिली, पुलिस के लोगों ने रेस्क्यू किया है, और जो घ मैंश तो पर पुलिस वत्ता फ्वारे वीच में याज़ा से